Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मैं UP Police Constable के रिगार्डिंग हिंदी की डेली बेसिस पे आपको वीडियो प्रोवाइड करवा रहा हूं। और यूं इसलिए प्रोवाइड करवा रहा हूं क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं एक बार वैकेंसी आ गई तो आपको ज़्यादा समय नहीं मिलेगा इसकी प्रिपरेशन करने के लिए, तो इसलिए मैं डेली बेसिस पे स्टार्ट कर दिया हूँ। तो अगर आप डेली बेसिस पे प्रैक्टिस सेट दे रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। मेरी वीडियो मुश्किल से 10 से 12 मिनट की होती है, 1.5x की स्पीड में देखोगे तो लगभग आपको 7 से 8 मिनट में वीडियो कंप्लीट होती दिखाई देगी और कई सारी चीज़ें जो है वो आपको जानने को भी मिलेंगी। तो इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन, मुदित मनोहर मानस देखा, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? देखो, जहां पर एक वर्ण की आवृत्ति बार बार आती है तो वहां पर आपका अनुप्रास अलंकार होता है, तो इस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। वीर रस का स्थायी भाव, सिंपल सा क्वेश्चन से आसानी से बता सकते हो कि वीर रस का स्थायी भाव क्या है। तो वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? उत्साह। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दामिनी दमक रही घन माही में आपको बताना है कि कौन सा छंद है। अब देखो, इसमें अगर आप मात्रा गिना गिनोगे तभी आप बता पाओगे। देखो, दामिनी में दो मात्रा, इसमें एक मात्रा, इसमें एक मात्रा, क्योंकि छोटी ही है, छोटी ही की मात्रा है। एक एक एक, इन तीनों में एक मात्रा, इसमें एक मात्रा क्योंकि बड़ी ही लगी इसलिए दो मात्रा, एक मात्रा एक मात्रा। ये देखो बड़ा आ का डंडा लगा इसलिए दो मात्रा, बड़ी ई की मात्रा इसलिए दो मात्रा। गिन लो, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ दो दस, दस और दो बारह और दो चौदह और दो सोलह, और सोलह मात्राएं किसमें होती सर? चौपाई में। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। सर आपने कैसे गिन लीजिए, Unacademy पे आओ, सारी चीज़ें पढ़ोगे, देखोगे, कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तभी आप मात्राएं गिन पाओगे। चौपाई में कितनी मात्रा होती हैं? सवैये, सवैया एक वर्णिक छंद है जिसमें 22 से लेकर 26 तक वर्ण होते हैं। एक बार हिंदी आप मेरे से पढ़ तो लो, जिस दिन पढ़ लोगे ना पूरी कंप्लीट, मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आप पीसीएस तक की हिंदी जो है वो कवर कर ले जाओगे। एक बार आओ, सुबह 9 बजे डेली Unacademy पर क्लास चलती है, बता देता हूँ आपको। दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश में किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे UP Lekhpal, UP police constable, UP triple S C PET, UPSI, RO, ARO या ऐसे एग्जाम उत्तर प्रदेश में जो आगामी दिनों पर आने वाले हैं, उन सभी से रिलेटेड कोर्स आपके Unacademy पर चल रहे हैं। आपका सवाल होगा सर इन सारे कोर्स के लिए क्या मुझे अलग से Subscription परचेज करना होगा अलग-अलग हर कोर्स के लिए? नहीं, one subscription for all exam जो Unacademy की यूनिक पॉलिसी है। यानी कि अगर आप एक कैटेगरी के अंदर Subscription परचेस करोगे तो उस कैटेगरी में जितने भी कोर्स चलाए जा रहे होंगे आप सभी को एक्सेस कर पाओगे, जो कि मुझे Unacademy की सबसे खास और सबसे अच्छी बात लगती है।
अगर आप Subscription परचेज करना चाह रहे हैं तो आप रेफरल कोड की जगह Indian Study अप्लाई कीजिएगा। क्या? Indian Study अप्लाई कीजिएगा विदाउट स्पेस, कहीं भी आपको स्पेस नहीं देना है। ये अप्लाई कीजिएगा तो आपको इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट मिलेगा। और अगर आप Subscription 20 से 25 या 24 फरवरी, अ, 24 दिसंबर तक परचेस करते हो, देख लीजिए दोस्तों, अगर आप Subscription 20 से 24 दिसंबर के बीच परचेस करते हो तो एक साल के Subscription के साथ आपको 2 महीने का Subscription बिल्कुल फ्री और 2 साल के Subscription के साथ आपको 3 महीने का एडिशनल Subscription बिल्कुल फ्री मिलेगा। ये ऑफर केवल और केवल UPPSC और UPSSSC category के अंतर्गत है और इस कैटेगरी में मैं भी पढ़ाता हूँ। स्पेशल क्लास रहती हैं जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती हैं, उनका भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और अगर आप Subscription परचेज करना चाह रहे हैं तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर से चेकआउट कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इनमें से आपको भाव बताना है कि कौन सा भाववाच्य है। शीला से खाया नहीं जाता, ये एक भाववाच्य का उदाहरण है। चौथा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जाता क्रिया मोस्टली आपको भाववाच्य में देखने को मिलेगी, वाच्य टॉपिक पढ़ लोगे तो समझ में आ जाएगा। नेताजी ने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, इस वाक्य में कौन सा चिन्ह लगा है जल्दी बताओ। ये वाला जो चिन्ह लगा हुआ है देखो, दो ये लगे, दो ये लगे, इस चिन्ह को क्या कहते हैं? इस चिन्ह को हम उद्धरण चिन्ह कहते हैं। क्या? उद्धरण चिन्ह कहते हैं। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन से शब्द में री की मात्रा का उपयोग हुआ है जल्दी बताओ। वृष्टि में री की मात्रा का उपयोग हुआ है, चौथा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। सा का उच्चारण स्थान आपको बताना है, सिंपल क्वेश्चन है। तालु, ये सा का उच्चारण स्थान होता है। कौन से शब्द में रा व्यंजन नहीं है? क्वेश्चन नंबर 47। मातृभूमि में रा व्यंजन नहीं है, चौथा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा सर? चौथा ऑप्शन करेक्ट। संज्ञा का कौन सा भेद नहीं होता है जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर 48। निजवाचक संज्ञा, ये सर्वनाम का भेद होता है ना कि संज्ञा का। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा शब्द पुल्लिंग शब्द है? 49। वचन, वचन शब्द एक पुल्लिंग शब्द है, पहला ऑप्शन करेक्ट। सदा एक वचन की तरह प्रयुक्त होने वाले शब्द, यही वाला टॉपिक चल रहा है अभी Unacademy पर। दर्शन, प्राण, हस्ताक्षर, ये सभी हमेशा एक वचन की तरह प्रयोग होते हैं, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। हरिमोहन अपनी बहन को पुस्तक देता है, वाक्य में रेखांकित शब्द आपको बताना है कि बहन को पुस्तक देता है में कौन सा कारक है। तो देखो, जब कोई चीज़ किसी को दी जाती है और वापस नहीं ली जाती है तो वहाँ संप्रदान कारक होता है, तो चौथा दूसरा ऑप्शन करेक्ट। हालांकि विभक्ति चिन्ह से आपको ये लगेगा कि यह संबंध कारक है, लेकिन जब कोई वस्तु किसी को दी जाती है और उससे कभी वापस नहीं ली जाती है, संप्रदान कारक। हाँ, ऐसे दे देता है, हरिमोहन अपनी बहन को पुस्तक पढ़ने के लिए देता है, पढ़ने के बाद पुस्तक हरिमोहन वापस ले लेता तो वो संबंध कारक में आ जाता। समझ गए, इस बात को ध्यान रखना। क्या आप घर भी जाएंगे, आप शब्द किस प्रकार का शब्द है?
तो सिंपल क्वेश्चन है, आप स्वयं निज, ये सभी आपको निजवाचक सर्वनाम में देखने को मिलेंगे, मतलब ये सर्वनाम शब्द है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। वह बहुत धार्मिक व्यक्ति है, इस बात में आपको रेखांकित पद बताना है। विशेषण, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। धार्मिक शब्द एक विशेषण है, रेखांकित शब्द नहीं था, तो रेखा धार्मिक पर खींच लीजिए। तद्भव शब्द आपको बताना है 54 में। कपूर कर्पूर का तद्भव शब्द है, पहला ऑप्शन करेक्ट। सब कुछ जानने वाले वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? सर्वज्ञ बोलेंगे, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। उत्थान का विलोम शब्द क्या होगा? सिंपल सा क्वेश्चन है। पतन होगा, पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देवता शब्द का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? देवता का सुधाकर, देवता का पर्यायवाची शब्द नहीं है। सही अर्थ वाला शब्द युग्म कौन सा नहीं है? देखो जलज और जलद, जलज का मतलब तो कल, कमल ठीक है, लेकिन जलद का मतलब बादल होता है। यहाँ पर समुद्र दिया जो कि गलत है, गलत ही हमको बताना था, चौथा ऑप्शन करेक्ट। पत्र शब्द का कौन सा अर्थ नहीं होता है? लेख, ये पत्र का अर्थ नहीं होता, चौथा ऑप्शन करेक्ट। सवैया शब्द में संधि कौन सी है? सॉरी सवैया नहीं, सॉरी सदैव शब्द में, सिंपल सा क्वेश्चन है। वृद्धि संधि, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। संधि विच्छेद करोगे तो सदा प्लस एव, क्या? सदा प्लस एव, ठीक है। बड़ा आ और ए मिलके क्या बनाते हैं? आय बनाते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर कौन सी संधि होगी? वृद्धि संधि। प्रत्येक शब्द का उपसर्ग आपको बताना है, प्रत्येक शब्द में कौन सा उपसर्ग है? प्रति उपसर्ग, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। वैज्ञानिक शब्द में प्रत्यय लगा है कौन सा? वैज्ञानिक में एक प्रत्यय लगा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। बहुत दिनों बाद दिखना, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ईद का चांद होना, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? सिंपल सा क्वेश्चन है। कहीं ठौर ठिकाना ना होना, चौथा ऑप्शन करेक्ट। अशुद्ध वाक्य का चयन करना है, कौन सा अशुद्ध है? क्वेश्चन नंबर 65, देखो और फिर बताओ। तो सही आंसर हो जाएगा कृष्णा जी ने के अनेकों नाम है। अनेकों का खुद, अनेकों का मतलब होता है बहुत सारे, उसका बहुवचन नहीं बनेगा, पहले ही ऑप्शन करेक्ट। सद्भावना शब्द में आपको समास बता, बताना है। सत है जो भावना, सद्भावना है जो कि जहाँ हिंदी नकल निकलती है कर्मधारय समास होता है। गोदान किसकी रचना है? कल भी पढ़ा था, सिंपल सा क्वेश्चन है। गोदान किसकी रचना है? तो सही आंसर हो जाएगा सर ये प्रेमचंद्र की रचना है, पहला ऑप्शन करेक्ट। महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति पर मिला था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो किस कृति पर मिला था? 1982 में यामा के लिए मिला था, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। अगे जी को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? अगे जी को तो सही आंसर हो जाएगा आपका कितनी नाव में कितनी बार, चौथा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। उर्वशी के रचनाकार कौन है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 37 हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके UP Police Constable में पूछे जाने हैं, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।